Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, IBPS SO के जो कैंडिडेट्स हैं इनके क्वेश्चंस जो है बहुत ज़्यादा आ रहे हैं कमेंट्स में। सो मेन क्वेश्चन यही है कि मैम हमारे मार्क्स इतने हैं, क्या हमारे सिलेक्शन होने के चांसेस हैं? देखो, मैंने पोल कंडक्ट किया था, उसमें जो सबसे ज़्यादा मार्क्स मुझे देखने के लिए मिले वो थर्टी से फोर्टी के बीच में आ रहे हैं जनरल कैंडिडेट्स, ठीक है। सो गाइस देखो, अगर आपके थर्टी से फोर्टी के बीच में आ रहे हैं जनरल कैंडिडेट्स आउट ऑफ सिक्सटी, तो ये बहुत अच्छे मार्क्स माने जाएंगे क्योंकि कट ऑफ तो आ, मतलब कम ही गई थी, ठीक है। सो गाइस देखो, चांसेस आपके बहुत अच्छे चांसेस हैं। अगर आपका इंटरव्यू जो है एवरेज भी गया हो, मार्क्स आपके थर्टी से फोर्टी के बीच में आ रहे हैं, तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा बनते हैं। क्योंकि देखो रीज़न ये है, कंपटीशन बहुत लेस है और ऊपर से ये मेंस के बाद है। आधे बच्चे तो आपके प्री में ही निकल गए थे, ठीक है, और आधे बच्चों ने तो फॉर्म ही फिलअप ही नहीं किया था। क्यों नहीं फिलअप किया था? क्योंकि वैकेंसीज लेस थी, ठीक है। सो, आधे बच्चे प्री में निकल गए क्योंकि पेपर बहुत ज़्यादा मॉडरेट टू टफ साइड था इस बार, और बाकी फिर आधे बच्चे मेंस में निकल गए क्योंकि मेंस का आता नहीं था। सो गाइज़ आपके लिए तो बहुत अच्छे चांसेस है, आपके होने के बहुत अच्छे चांसेस हैं। सो, काफ़ी लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम पे भी कमेंट किया। सो गाइज़ वो वाला अकाउंट आप फॉलो कर लीजिए क्योंकि मैंने एक दो को आंसर भी दिया था वहाँ पर कि आपके बहुत अच्छे चांसेस हैं कि हो जाएगा। सो गाइस टेंशन मत लीजिए। और अगर आप ओबीसी या एस सी एस टी मतलब इनमें आते हैं और आपके थर्टी से फोर्टी आ रहे थे तो बहुत अच्छे मार्क्स माने जाएंगे, ठीक है। और बाकी अगर आपके ट्वेंटी फाइव से थर्टी के बीच में है तो वो भी अच्छे माने जाएंगे। ये उनकी बात कर रही हूँ, जैसे ओबीसी हो गया, ठीक है। और बाकी अगर आप एस सी एस टी से हैं तो आपके ट्वेंटी से मतलब थर्टी के बीच में भी आ रहे हैं तो बहुत अच्छे मार्क्स माने जाएंगे। सो गाइस बाकी आपका इंटरव्यू अच्छा हुआ हो, एवरेज हुआ हो और आपके मार्क्स बहुत मतलब इतने आ रहे हैं तो आपका बहुत अच्छे चांसेस है सिलेक्ट होने के। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आ रहा है कि वैकेंसी इंक्रीज़ होगी क्या? सो गाइस देखो, आईटी कैंडिडेट्स के लिए पीएनबी की वैकेंसी इंक्रीज़ हो सकती है, चांसेस हैं, ठीक है, फाइनल, क्योंकि अभी तक पीएनबी ने कोई भी वैकेंसी रिपोर्ट नहीं की थी। सो, बहुत अच्छे चांसेस है कि पीएनबी रिपोर्ट करे वैकेंसीज, ठीक है। क्योंकि मैंने देखो पीएनबी को आरटीआई भी लगाया था, लेकिन उन्होंने सही से नहीं लिखा था कि अभी वैकेंसी रिपोर्ट नहीं हुई, और ऊपर से आधे बच्चों ने भी लगाया तो उनका मार्केटिंग का जवाब दे दिया था। सो गाइस वैकेंसी तो रिपोर्ट होगी पीएनबी की तरफ से, और ये चीज़ आई भी थी पहले, शायद आपने देखी होगी जब स्टार्टिंग में ही आई थी जनवरी की। बाकी कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और वो अकाउंट को फॉलो कर लीजिएगा जो मैंने मतलब लिंक में शेयर करूंगी, उसी अकाउंट को फॉलो कीजिएगा। वैसे आप दोनों कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, दोनों मेरे ही अकाउंट है। सो बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.